हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। मैं इस Video में DRDO admin LR cadre का जो एग्जाम चल रहा है तो उसमें अभी बहुत से स्टूडेंट का एग्जाम अभी बाकी है होना, तो उनके लिए ये Video रामबाण साबित होगी। मैं इस Video में इंग्लिश और मैथ के क्वेश्चन कराने वाला हूँ, जो सभी Most Expected Question है, जो आपके परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। और इससे पहले जो परीक्षा हुई है उसके बेस पर करा रहा हूँ। और मैंने एक दिन का पेपर भी एनालिसिस किया है, अगर नहीं देखा है तो आपने देख के जरूर जाइएगा उस Video को, उससे आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है एग्जाम से पहले। चलिए स्टार्ट करते हैं। चाहे आपने किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई किया हो form, administrative assistant, fireman, security assistant, store assistant, vehicle operator, stenographer, सभी के लिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 75 क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में। तो आप Video को जरूर देखें। आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और Video को लाइक कर दीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, यदि एक वस्तु का क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य क्रमशः अठारह सौ पचास रुपये और चौदह सौ अस्सी रुपये है तो हानि प्रतिशत क्या होगा। देखो बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आप ये ना सोचें कि इतना सिंपल सा क्वेश्चन क्यों करा रहे हैं। तो मैं आपको बस वही क्वेश्चन करा रहा हूँ जो आपके परीक्षा में उसके बेस पर करा रहा हूँ। तो ये क्वेश्चन आपके परीक्षा में किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए हैं, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो आपको पता है यहाँ पे यहाँ पे सी पी दे रखा है, मतलब कॉस्ट प्राइस दे रखा है अठारह सौ पचास और सेलिंग प्राइस दे रखा है चौदह सौ अस्सी। तो यहाँ पे कॉस्ट प्राइस आपका अधिक है सेलिंग प्राइस से, तो इसका मतलब हानि होगी। हानि अब कितने परसेंट की होगी यह हम आपको कैलकुलेट करके बताते हैं। तो अठारह सौ पहले से अठारह सौ पचास में से चौदह सौ अस्सी को माइनस कर लेंगे, कितने की हानि होगी तभी तो पता चलेगा। तो यहाँ पर कितना आएगा तीन सौ सत्तर, तीन सौ सत्तर आया तो तीन सौ सत्तर की कितने पर हानि हो रही है, ये हो रही है अठारह सौ पचास पे। सी पी पे कैलकुलेट करते हैं हम परसेंटेज में निकालने के लिए, तो जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, ये कितने का आ गया ट्वेंटी परसेंट। तो ट्वेंटी परसेंट की उसे लॉस हो रहा है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, फर्स्ट ऑप्शन। आशा करता हूँ समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। दूसरा क्वेश्चन है, ये इंग्लिश से क्वेश्चन है, select the most appropriate antonyms of given word. आपको बताना है डिबुल डिबुलगेंस का एंटोनिम्स क्या होगा। तो डिबुलगेंस का एंटोनिम्स होता है खंडित करना, मतलब रेपुटेशन। पहला ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। तीसरा क्वेश्चन है, मैथ से क्वेश्चन है, इस मैथ का क्वेश्चन का आंसर बताना है आपको। ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे होंगे। एक कक्षा में अठारह छात्रों के समूह में पैंतालीस केजी वजन वाले एक छात्र के स्थान पर एक नए छात्र के शामिल होने पर उसका औसत वजन थ्री पॉइंट फाइव के जी बढ़ जाता है। तो नए छात्र का औसत वजन, नए छात्र का वजन क्या है, इतना पूछा है आपसे। तो आपको इस टाइप के क्वेश्चन को बहुत ही सिंपल तरीके से बताऊंगा किस तरह सॉल्व करना चाहिए। तो यहाँ पर अठारह छात्रों का औसत वजन दे रखा है पैंतालीस के जी, लेकिन हम जब नए छात्र को शामिल करते हैं तो वो मतलब आते ही उसमें थ्री पॉइंट फाइव के जी औसत में बढ़ा देता है वजन को। तो औसत में बढ़ाता है, इसका मतलब अट्ठारह छात्रों में बढ़ाएगा, तो अट्ठारह मल्टीप्लाई कितना करेंगे थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। तो टोटल वजन कितना बढ़ गया, तो अठारह ती चौ अठारह ती चौवन, उसके बाद और इस नौ और हुआ तिरसठ, तिरसठ के जी वजन बढ़ गया, तिरसठ के जी बढ़ गया। लेकिन अगर वो पैंतालीस के जी का व्यक्ति आता तो कोई भी हमारा औसत पे इफेक्ट नहीं पड़ता, लेकिन ये तिरसठ थ्री पॉइंट फाइव के जी बढ़ रहा है, इसका मतलब तिरसठ के जी और जुड़ा है इसमें, तो पैंतालीस प्लस तिरसठ कर देंगे तो कितना हो जाएगा टोटल, ये हो जाएगा एक सौ आठ। एक सौ आठ के जी का वो व्यक्ति था, इसलिए ये थ्री पॉइंट फाइव के जी बढ़ा था। तो यही आपसे पूछा था, तीसरा ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। आशा करता हूँ समझ में आया होगा, बहुत ही सिंपल तरीके से बताया है। चौथे क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, इंग्लिश से क्वेश्चन है, select the most appropriate synonyms of given word. आपको बताना है इंट्रोवर्ट का सिनोनिम्स क्या होगा, तो इसका सिनोनिम्स बताना है, तो साई होता है इसका सिनोनिम्स, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। साई मीन्स क्या होता है, शर्मीला, और इसका मतलब होता है अंतर्मुखी, अंतर्मुखी, और इसका सिनोनिम्स होगा स, मतलब शर्मीला, साई, ठीक है। तो दूसरा ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाता है। आपके एग्जाम में, आपके एग्जाम में antonym, synonyms, active passive voice, indirect indirect और करेक्ट मीनिंग पूछ रहा है। जैसे ग्रामर का वर्ड मीनिंग पूछा था तो उसे उस पर स्पेलिंग पूछी थी, मतलब ये करेक्ट है कि नहीं, कौन सी करेक्ट है, ठीक है। तो इस तरह इस टाइप से पूछे जा रहे हैं क्वेश्चन है आपके एग्जाम में, ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं पूछे जा रहे हैं। पांचवा क्वेश्चन है, एक्स वाई और जेड की वर्तमान आयु का योग दे रखा है एक सौ पैंसठ वर्ष, ठीक है। पाँच वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात था तीन अनुपात पाँच अनुपात सात, तो एक्स और जेड की वर्तमान औसत आयु क्या है, यह आपसे पूछा है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। इसे करने के लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पे एक्स वाई जेड का वर्तमान आयु का योग दे रखा है एक एक सौ पैंसठ वर्ष, ठीक है। और पाँच वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात दे रखा था तीन अनुपात पाँच अनुपात सात। अब हम क्या करेंगे, ये जो टोटल दे रखा है टोटल को हम पहले ले जाएंगे। तो पहले ले जाने के लिए क्या करेंगे कि तीनों की एज पाँच पाँच वर्ष कम हो जाएगी, तो पंद्रह वर्ष कम हो जाएगी। इसका मतलब एक सौ पैंसठ में से पंद्रह वर्ष घटा देंगे, एक सौ पैंसठ में से पंद्रह वर्ष घटा दीजिए तो कितना आ जाएगा, एक सौ पचास वर्ष। एक सौ पचास तीनों की एज है। अब ये एक सौ पचास तीनों का योग है, लेकिन हमें अनुपात में दे रखा है तीन अनुपात पाँच अनुपात सात, तो तीनों को जोड़ेंगे तीन प्लस पाँच आठ और आठ सात पंद्रह, ये पंद्रह का दे रखा है तो पंद्रह साढ़े दस। तो मतलब यहाँ पर जैसे कि हम रेशियो को क्या करते हैं, तीन एक्स रेशियो पाँच एक्स रेशियो सात एक्स, तो एक्स इसमें मल्टीप्लाई रहता है, तो एक्स इज इक्वल टू क्या आ जाएगा एक सौ पचास बटे पंद्रह, क्योंकि पंद्रह इनका योग है तो पंद्रह से डिवाइड करेंगे दस आ जाएगा। एक्स की वैल्यू आ गई दस। अब एक्स की वैल्यू आपके पास दस है। अब आपको पूछा है एक्स और जेड की वर्तमान, वर्तमान औसत आयु क्या है, लेकिन हमें ये पहले की वर्ष निकल की मतलब निकल के आएगी, तो हम एक्स की निकालेंगे। जब हम तीन एक्स करेंगे, तीन एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे दस का तो तीस आ जाएगी एक्स की, और जेड की हम निकालेंगे, जेड से मतलब है हमें तो दस सात सत्तर, इसकी सत्तर आ गई, ठीक है। अब ये हमें दोनों की तीस और प्लस सत्तर, ये दोनों की हमें एज मिली है हमें। अब हमें वर्तमान निकालनी है, तो वर्तमान में क्या है, तो पाँच पाँच वर्ष हम जोड़ देंगे, तो तीस में पाँच जोड़ेंगे पैंतीस हो जाएगा, और सत्तर में पाँच जोड़ेंगे तो पचहत्तर हो जाएगा। पचहत्तर और पैंतीस हम जोड़ेंगे तो एक सौ दस होगा। एक सौ दस एज निकल कर आई है, ठीक है, वर्तमान। अब हम ये दोनों दोनों का टोटल निकल के आया है एक्स और जेड का। अब हमें औसत वर्तमान औसत आयु निकालनी है, तो औसत करने के लिए क्या करते हैं, ये एक्स और वाई कितने हैं, दो। अब दो की संख्या से भाग कर देते हैं औसत में, मतलब योग में, योग में हम डिवाइड करेंगे तो औसत आ जाएगा पचपन आ गई, पचपन ईयर आ गई, ठीक है। तो दोनों की आयु का औसत कितना आएगा, पचपन ईयर। तो पचपन वर्ष इसका राइट आंसर है, फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। बहुत ही सिंपल तरीके से बताया है, आशा करता हूँ समझ में आया होगा। एक बार वीडियो को फिर से देख लेना, समझ में आ जाएगा। अब बताएंगे आप छठवें क्वेश्चन का आंसर। अनाज के किसी भंडार में से एक बट्टे आठ हिस्सा सड़ा हुआ है, उस भंडार स्टॉक में अनाज का कितना प्रतिशत सड़ा हुआ नहीं है। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। मान लीजिए आपका अनाज भंडार था आठ, उसमें से एक भाग उसमें से सड़ा हुआ है, तो इसका मतलब बचा भाग कितना होगा, आठ में से एक कट माइनस कर देंगे तो सात, तो ये आपका हिस्सा बचा है। अब इसे हमें परसेंटेज में पूछ रहा है तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो अब इसे आप सॉल्व कर लेंगे, सॉल्व सॉल्व करने के बाद कितना आएगा, eighty seven point five percent. इसे आप सॉल्व कर लीजिएगा, पहला ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर आएगा, पहला ऑप्शन इसका राइट आंसर है। तो आशा करता हूँ समझ में आया होगा, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। अगर आपको इस तरह भी समझ में नहीं आया है तो मैं आपको और तरीके से बता देता हूँ। एक बट्टे आठ हिस्सा हमारा सड़ा हुआ है, तो मतलब टोटल हिस्सा था एक, एक में एक हिस्से में से सड़ा हुआ भाग निकाल देंगे तो कितना बचेगा, सात बट्टे आठ भाग। अब ये हमारा सड़ा हुआ नहीं है, अब यही पूछा था कितना फ्रेश है, तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आ जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। आशा करता हूँ आपको दोनों तरीके से समझ में आया होगा, तो आप किसी तरीके से कर सकते हैं सॉल्व, ठीक है। साथ में क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, select the most appropriate antonyms of given word. आपको बताना है ग्रेटिफिकेशन का एंटीनम्स बताना है। तो ग्रेटिफिकेशन का एंटीनम्स क्या होता है, तो ग्रेटिफिकेशन मीन्स क्या होता है, संतोष। ग्रेटिफिकेशन मीन्स होता है संतोष, और इसका मतलब एंटीनम्स अपोजिट क्या होगा, विलोम, तो इसका होगा असंतोष। असंतोष किसका वर्ड मीनिंग होता है, डिससेटिफिकेशन। डिससेटिफिकेशन मतलब असंतोष। तीसरा ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, आठवां क्वेश्चन है और ये मैथ से क्वेश्चन है, इसका आंसर बताएंगे। आपके एग्जाम में बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और जिन्हें स्टूडेंट का भी एग्जाम होना बाकी है वो ज़्यादा प्रेशर ना लें अपने ऊपर, बस आपको शांति के साथ एग्जाम अटेम्प्ट करना है और सेवेंटी फाइव क्वेश्चन को पूरा सॉल्व करके आना है और एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और बाकी आपको बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आ रहे हैं, आपको एक घंटे का टाइम पूरा मतलब यूटिलाइज कर पाएंगे, तो ये ध्यान रखना, ठीक है। एक कार को उनसठ किलोमीटर पर आवर की चाल से तीन सौ चौवन किलोमीटर की दूरी तय करने में कितने घंटे लगेंगे? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन इसमें क्या करते हैं स्टूडेंट, ये जो कैलकुलेट करने वाली वैल्यू है इसे सोच के वो स्किप कर देते हैं कि कौन इसे काटेगा, कैसे कटेगी, पता नहीं डिवाइड डिवाइड होगा कि नहीं होगा। लेकिन कुछ स्मार्ट स्टूडेंट होते हैं तो वो तुरंत इसे डिवाइड करने की कोशिश करेंगे। तो तीन सौ हम क्या करते हैं, टोटल दूरी बटे समय, तो डिस्टेंस अपॉन समय, तो तीन सौ चौवन अपॉन उनसठ से डिवाइड कर देंगे तो कितना डिवाइड हो जाएगा, छः। तो ये स्मार्ट स्टूडेंट का काम होता है, तो छः घंटे का समय लगेगा। सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर है। इस टाइप के क्वेश्चन से कभी डरना नहीं चाहिए, ठीक है। जब आपको फॉर्मूला पता है तो आप सॉल्व कर सकते हैं। नौवें क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, इंग्लिश से क्वेश्चन है, select the correctly spelled word. तो आपको करेक्टली स्पेल्ड वर्ड, वर्ड बताना है, क्योंकि आपके एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन पूछा गया था। ग्रामर का आपको पूछा था, तो ग्रामर का कौन सा वर्ड मीनिंग सही लिखा था वही आपसे पूछा था। इसी प्रकार यहाँ पे आपको बताना है, इनकरेक्टली वर्ड बताना है कौन सा है। तो वैक्सीनेशन, ये वैक्सीनेशन सही नहीं लिखा है, किसी न किसी प्रकार से इसमें गलती है। आप बताएंगे कमेंट में कैसे लिखा जाना चाहिए वैक्सीनेशन। कॉन्सोनेंट सही लिखा है, सिमिलर भी सही लिखा है और ट्रीजर भी यहाँ पे सही लिखा है, लेकिन यहाँ पे वैक्सीनेशन ये हमारा रॉन्ग हो जाता है। तो फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, दसवां क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर बताएंगे। Select the most appropriate antonyms of bracket word to fill in the blanks. आपको बताना है only one, only one, sorry, only one of his proposal was accepted in the meeting while other were. तो आपको यहाँ पे दे रखा है एक्सेप्टेड, ये जो ब्रैकेट, ब्रैकेट में दे रखा है एक्सेप्टेड, इसका एंटोनिम्स क्या होगा ये पूछा आपसे। तो इसका एंटोनिम्स क्या होता है, इसका एंटोनिम्स होता है रिजेक्टेड, ठीक है। मतलब हम किसी चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हैं तो हम उस चीज़ को ऐसा मतलब रिजेक्ट करेंगे जब विलोम करेंगे तो उसका, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर है। आशा करता हूँ समझ में आ रहा होगा। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्यों शर्माते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर ही सकते हो, क्योंकि मुझे इतना सपोर्ट तो कर ही सकते हो आप लोग, जो मैं आपके लिए इतनी मेहनत करता हूँ। तो ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, select the most appropriate synonyms of given word. आपको बताना है बेफल का सिनोनिम्स बताना क्या होगा। तो बेफल का समानार्थी क्या होता है, तो इसका बेफल का समानार्थी होता है अमेज। तो इसका सिनोनिम्स क्या होगा, अमेज, अमेज होगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है फर्स्ट ऑप्शन। आशा करता हूँ समझ में आया होगा। तो आपने हमारी वीडियो पूरी देखी होगी। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो इन्हें भी देख के जाइएगा, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और सभी स्टूडेंट को आप पूछ सकते हैं जो इनसे पहले एग्जाम हुआ है उनका, उनके एग्जाम में हमारे क्वेश्चन से कितनी हेल्प मिली है वो बता देंगे खुद। तो आप हमारी वीडियो को देख कर जाएँ। आप, अगर आपका एग्जाम नहीं हुआ है तो आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है और आपको कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाएगा आपका, और एग्जाम आप भी अच्छा कर पाएंगे स्कोर। तो चलिए वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। Thanks for watching my video.